चंद्र गहना से लौटती बेर इस कविता में चंद्र गहना नामक स्थान से कवि वापस लौट रहा है और लौटते हुए उसके किसान मन को वहाँ पर खेत, खलिहान और प्रकृति का दृश्य दिखाई देता है। उस दृश्य को देख कर के वह आकर्षित हो जाता है। तभी उसे एक ठिगना चना पौधा दिखाई देता है। ठिगना का तात्पर्य होता है छोटा सा पौधा, जिसके सर पर गुलाबी फूल लगा हुआ है और उस गुलाबी फूल को देख कर के कवि को लगता है कि उस चने के पौधे ने पगड़ी पहनी हुई है और वह पगड़ी पहने हुए किसी दूल्हे के समान दिखाई दे रहा है। तभी पास में अलसी का पौधा भी उसे दिखता है, जिसकी तुलना कवि एक सुंदर युवती से करता है। खेत में सरसों का पौधा विवाह योग्य लड़की के समान लगता है। खेतों के पास ही रेल भी होकर के गुजरती है और वहीं पर तालाब की शोभा भी देखने लायक है। तालाब के किनारे पर कुछ पत्थर पड़े हुए हैं। मछली की ताक में बगुला चुपचाप खड़ा है। दूर सारस के सोड़े जोड़े का स्वर सुनाई दे रहा है। यह सब कवि का मन मोह लेते हैं। उसका मन इन सब चीज़ों के प्रति आकर्षित हो जाता है। इस कविता में कवि की उस सृजन शक्ति की अभिव्यक्ति को हम देख सकते हैं, किस प्रकार से उसने प्रकृति की चीज़ों की कल्पना की है और साथ ही प्रकृति का मानवीयकरण किया है। मानवीयकरण क्या होता है? किसी भी हम प्राकृतिक वस्तु की तुलना जब किसी मानव के साथ कर देते हैं या किसी मनुष्य के साथ करते हैं तो हम उसे मानवीयकरण बोलते हैं। और यहीं पर इस कविता में भी आप कई सारी चीज़ों का मानवीयकरण देखेंगे, जैसे चने के पौधे का, अलसी के पौधे का और सरसों का, और भी चीज़ों का यहाँ पर मानवीयकरण किया गया है। जब कवि वहाँ के सौंदर्य को देखता है तो उस सौंदर्य को देख करके वह शहरी विकास के जो गति है उसमें अपनी प्रकृति को सुरक्षित रखना चाहता है। यहाँ प्रकृति और संस्कृति की एकता इस कविता में हम देख सकते हैं। Thank you for watching.